नमस्कार स्वागत है आपका एबीपी न्यूज में आपके साथ मैं अखिलेश आनन्द हूँ आप देख रहे हैं मोधी फैक्टर लोगसभाद चुनाव का काउंडाउन शुरू हो चुका है हर सियासी डल अपने समीकर्णों को सुल्जाने में चुटे हुए है एंडिये ने बिहार में सीटों का बटवारा कर लिया है बीजेपी 17 और जेडियू 16 सीटों पर चुनाव लड़ेगी जबकि चिराग पासवान की पार्टी को 5, मांजी और कुश्वाहा की पार्टी को एक-एक सीट मिली दूसरी और इंडिया गटवंधन में सीटों का पेच अब भी फसा हुआ है और इन सब के बीच बिहार में CAA को लेकर इंडिये के अंदर घमासान मचा हुआ है तो सवाल ये क्या इस चुनाव में CAA बड़ा मुद्दा बनेगा इसे जानने के लिए A.V.P. News की टीम पहुची राजस्थान के जोधपुर जहां बड़ी तादाद में शरणार्थी भी रहते हैं चार जुन को चुनाव के नतीजे आने वाले हैं और इसलिए लोग कह रहे हैं चार जुन को चार जुन को एक तरप शक्ति के बिनास के लोग करने वाले लोग हैं दूसरी तरप शक्ति की उजा करने वाले लोग हैं मुकाबला चार जुन को हो जाएगा चार जुन को नतीजों के बाद केंद्र में भाजपा सरकार बनेगी अब की बार चार सो पार की हुंकार भरने वाले हिंदुस्तान के प्रधान जब एंटी इंकंबेंसी की हर दिवार को द्वस्त करने के लिए आश्वस्त है जब प्रधानमंत्री मोदी, आधियाबादी के आसरे, राहुल गांथी या कहिए समूचे विपक्ष को चक्रवीव में खड़ा कर रही है जब मोदी सरकार अपने पुरातन वोट बैंक को साथने के लिए के CAA को सीड़ी बनाने की कोशिश में तब बड़ोसी मुलकों के गैर मुस्लिमों को नागरिक्ता की गैरंटी देने वाले कानून पर सियासी खमासान चुड़ा है पीजेपी की ये एक पुरानी आदत है एलेक्शन बेनस्दीक माइनोरिटीस को निशाना बनाते हैं तो CAA उसी हवाले से जो है एक और कदम है कि बिहार में CAA लागू नहीं होगा सब लोगों को नागरिक्ता मिलती है इस पर किसी को आपति नहीं है और आपति करने वाले लोग ऐसे लोग क्या इस समाज के हिताइसी नहीं है ये उनके से पूछिये जाकर CAA कानून लागू हो गया है इसका मतलब ये है कि पड़ोसी मुलकों से विस्थापित होकर आए वहां के अलपसंक्यक यानि की गैर मुसलमानों को अब हिंदोस्तान में नागरिक्ता मिल जाएगी लेकिन सवाल ये है कि क्या आने वाले 2024 के चुनाव पर इसका असर पड़ेगा क्योंकि जिस बिल को 2019 में पास कर दिया गया था उसे की अधिसूचना जारी करने में 5 साल का वक्त लग गया तो क्या आने वाले चुनाव में CAA एक आहम मुद्दा होगा क्या मोदी ने CAA लागू कर अपने वोट बढ़ा लिये हैं या फर BJP को CAA लागू करने का खामियाजा भगत ना पड़ेगा इसी को समझने के लिए इस वक्त हम राजस्थान के जोदपूर में मौजूद हैं जहां पे बड़ी संख्या में हिंदोस्तानी मुसल्मानों के साथ-साथ वस्तापित हिंदों की भी आबाद वो सूरे नगरी जहां की सियासत में गजेंदर सिंख शेखावत की जमक अर अशोग गहलोद की तमक भी है जहां से चंद सो किलोमीटर के फासले पर पाकिस्तान की सरहनी वहां CAA को लेकर मुसल्मानों की दिमाग में क्या चल रहा है सुनिए इस वक्त हम जोधपुर के गासमंडी लोहारों के चौक के इलाके में हूँ बात वही है सवाल वही है कि क्या आने वाले चुनाव में मोदी की गारंटी का असर दिखेगा हलाकि ये दावा किया जा रहा है बार बार कि जिन बातों की गारंटी दी उन बातों को पूरा किया और इसी कड़ी में अभी जो बिलकुल जिस गारंटी की बात की जा रही है कि CAA को कानून का रूप दे दिया गया है चलिए यहां पे इस मोहले के तमाम लोग मौजूद हैं अभी CAA कानून आ गया अभी इस कानून में है कि जो पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांगला दे CAA कानून सब के लिए अच्छा है सैर में खड़ाई हों, इंदुअथ तागा है हिलाका है, तो गहलोग का है, तो क्या वो तो िरूथ को यह मलिक तोड़ी यहां के यह और यह जो है और उन को वहाँपर संक्यक है, और उनको प्रिस्सान किया जा रहा है, वो लोग आते हैं, मसल्मान तो नहीं आये गांटी क यह विल्कुल मुद्दा हो गाई इसको बीजेबि बुनाएगी बाट अच्छी तरह से बुनाएगी बिल्कुल चुनावी मुद्दा होगा लेकिन इसमें जो कांग्रेस वाले यह ब्रह भेला रहे हैं कि मुसल्मानों को इंदुस्तान से निकला जाएगा क्यों निकला जाएगा जितना हिंदुस्तान हिंदुओं का उतना ही हमारा है चुनाओं का जब वक्त आता है तो बहुत तरह की बातें की जाती है वह बातें इसलिए की जाती है के हिंदू-मुस्लिम पॉइ जो है, कॉंझरेज आज तक करती है, लेक्स ने जो है बिलकुल वह कॉंघरेज जो है, उसका काम यही है का इलपसंकियों को दबाना, इलपसंकियों के बारे में कोई सोचन नहीं, सिर्फ जुन जुना जो है वो पकड़ा देना जुन जुना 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 जो अभी मैनत कर रहा है, बहुत अची कर रहा है, इसको ये मैनत दस साल पहले करनी थी, तो आज राज़नी सी में कुछ अलग करनी थी, वहीं कुछ और भी लोग मौजूद थी, कैमरा जब उनकी ओर मुडात तो उन्होंने क्या कहा, सुनाती है। को बंदाम करने के लिए उतर हुए है। कि अच्छा काम हो रहा है, वहाँ जितनी महंगई है, हस्या ज्यादा महंगई है। कि अच्छा काम के राम लीला का मंदिर बना, कांग्रेस ने तो सरकार, कांग्रेस चाती ने तो बना सकती थी, लेकिन नी बनाया। कि अच्छा करने के लिए उन्हों मन में के लिए मंदिर बनाओंगा और घर दोंगा राम जी को दिये दिया। कि मुद्धा खतम कर दिया। मैं करता हूं मोदी जी है मुम्कीन है। तो क्या आपको लग रहा है 400 पार चार सो सी पार आएगा विज़ाब देखना रात कहां से आएगा। मैं कह रहा हूं 400 से बाहर विज़ाब चार सो तो सीटे बंटे परसंट आएगी। तो कह रहा है कि पिछली वार 25 पच्चिस दिया तो इसका मोदी जी मेरा ना बजी साब गुरू जी है। मैं को आशी वाद मिला हूँगा है। तो ऐसा सीए आपके लिए कोई मुर्दा नहीं है। अगर सीए होता है तो कोई मुसलमानों को कोई दिक्कत नहीं है। आज तक कोई दिक्कत नहीं होता आगे क्या होगी बताई आप। सिटिजेंशिप अमेंडमेंट एक्ट यानी CAA से क्या होने वाला है वो समझे जरा। पाकिस्तान, बांगला देश और अफगानिस्तान से आए गैर मुसलिम शरणार्थियों को भारती नागरिकता दी जायेगी। एंडू, सिक, बॉद, जैन, पारसी, इसाई शरणार्थियों को ही भारत की नागरिकता दी जायेगी। जिन शर्णार्थियों न 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत में प्रवेश किया है नागरिकता सिर्फ उन्हें ही दी जाएगी CAA कानून से भारती नागरिकों के अधिकारों पर रत्ती भर भी असर नहीं पड़ेगा ये बात जोधपूर के घंटाघर के पास मौझूद कम बेश हर मुसल्मान को पता रहे है अभी एक नया कानून आ गया CAA सुना आपने क्या चीजिए ये BCAA हम तो समझे कोन CAA क्या चीजिए होती इस इस इलाके के ज्यादातर मुसल्मान इस से आशवस्त है कि CAA से कोई फर्क नहीं पड़े इस इस इए बगर कुछ मालूम है आपको क्या है सी इए जो अफगानिस्तान पकिस्तान और बंगलादेश में जो इंदू रहते हैं बुन पात्याचार होता है बुन को इंदुस्तान में लाने के लिए यह आपको अच्छा लग रहे हैं अच्छा है सही है पाकिस्तान से सटे राजिस्तान में बड़ी तादाद में शरणार्थी रहते हैं रिपोर्ट की मताबिक 35,000 से ज्यादा शरणार्थी तक्रीबं 15 सालों से नागरिक्ता के लिए भटक रहे हैं लियाजा एविपी न्यूज की टीम जोधपूर शहर से तक्रीबं 15 किलोमेटर दूर पहाड़ियों के पीच बसी शरणार्थियों की बस्ती पहुचा जहां CAA पर नोटिफिकेशन लागू होने के बाद से जशन है जापूर सहर से तक्रीबं 15 किलोमेटर दूरी पहे ये बस्ती है इस बस्ती को यहां के लोगों ने पाकिस्तानी सरनार्थी बस्ती का नाम दिया है लेकिन जब से CAA का कानून आया यहां पर उत्समसा मोहौल है हमें जो जानकारी मिली है कि तक्रीबं 5-6,000 लोग जो पाकिस्तान में रहते थे पहले वहां से खास करके यह तमाम लोग हिंदू समुदाय के हैं यह पाकिस्तान से कोई 5 साल, कोई 10 साल, कोई 15 साल पहले यहां आ गया था लेकिन अब जब यह कानून आया है तो पहले इस मोहौल को देखिए आप उसके बाद इन तमाम लोगों से बात्चीत की जाईए तो देखिए कुछ इस तरह का महौल है, तमाम लोग नाच रहे हैं, गा रहे हैं, ढोल, मंजीरे बज रहे हैं और यह मंदिर है, और मैं आपको पहले इलाका दिखाता हूं, बंजर सा इलाका है इनलोगों से बात करते हैं, कब आए, कैसे आए, और यहां पे कैसे आप लोग आकर यहां सेटल हुए पाकिस्तान में क्या परिशानियां हुई यहां आने के बाद किस तरह का महौल था हम विस्तापत लोग 2014 में मुस्ली आये हैं और उससे पहले भी आये हैं और यहां प्रीफिर इसलिए किया कि लोग जो सर यहां जो पाकिस्तान गए थे तो सारे अपने सीमावर्ती एरिया जैसल मेर, बाड मेर, बीकानर, सरहदी एरियों में थे एक बात आप गौर फरमाएं कि इनके जो अलफाज हैं ये अलफाज आपको यहां के अलफाज नहीं देखिए इन में उर्दू के सब्द हैं तमाम चीजें कितने उमर तक आप रहें पाकिस्ताने सर मैं 2014 में आया हूँ मेरी जो मेरा पूरा जो जीवन वहीं गुजरा है और हमारे जो बुजरिक थे वो सेन्ताली से पहले ही चले गया थे हमेरे जिन्दाबाद मोदी हमारे इस लागू किया तो हमारे के इतनी खुशी हुए है एक दीवा लिनी की कि तीन चार दी वाले हमने की है लोग जो मुद्धः उठारें एंखे रहे हैं कि भारत की लोग जो भार कमाने जा रहे हैं मोधी जीजी जो है उनको सिटीजन सिप्यान लाके दे रहे हैं हम कहरें कि हम इंदू नहीं है कि हमारा को अब तो आपको मत का अधिकार भी मिल जाएक। बिल्कुल बिल्कुल अभी इसे अपना 2019 के कानून के एक्ट के हिसाब से ये काफी लोग ऐसे 15-20,000 जो है पेंडिंग में जिनकी बिल्कुल दिली ख्वाश है अब तो पूरे इनका एक जोश और जजबे के साथ भारती बनकर और मोधी जो को वोट देंगे रिपोर्ट के मुताबिक जोदपुर में 18,200 लॉंग टर्म वीजा धारक पांच हजार के करीब ऐसे लोग है जिनको अब तक LTV भी नहीं मिला लेहाजा बड़ी तादाद ऐसे शराणार्थियों की है जो CAA लागू होने के बावजूद भारत के नागरिक नहीं बन पाएंगे सियासी तोर पर देखे तो ये जोदपुर कभी अशोग गहलोद का गड़ हुआ करता था लेकिन सूबे की सियासत में गहलोद की एंट्री के बाद ये पूरी तरह से BJP के कबजे में आ रहे हैं 1980, 1984, 1991, 1996 और 1998 में अशोग गहलोद जोदपुर से सांसत 2014 से गजेंदर सिंग शेखावत जोदपुर से सांसत बन रहे हैं BJP ने फिर से जब गजेंदर को मैदाने जंग में उतारा है तो कॉंग्रेस ने करन सिंग उच्ची आरडा को टिकट दिया है जब चुनाव की उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है तब जोदपुर के बंबा मॉला इलाके के लोग CAA को लेकर क्या कह रहे हैं सुनिये जब इस वक्त हम जोदपुर के बंबा मॉला में हैं यहां पे तमाम लोग मौजूद हैं उनसे बात करते हैं हाजी बहिया जी यह यह बताइए आप लोगों को मालूम है CAA कानून पास हुआ है इस पीछे कही न Bye CAA कानून निए जो बंगलादेश से पाकिस्तान से और आपनिस्तान से मुस्लिम को चोड़ को सब को अला को कि उख्ता है कि इसके पीछे कहीनकों कोई राजनीती हो रही है कोई बोट Illinois है इक स्थे कोन करता अवित रमजान का महीना चल रहा है और एक दिन पहले कानून आए पहले में रोखेन般 करें और लगन तरीक हैं यह सिरब पब्लिक को गुम्रा करने का तरीका कैसे गुम्रा किया जाए वर्षिंद्द्ध यहां के रहना रहे है रहा है किसी और काम में रहा है और और अब तो रोजा खोलने का वक्त हुँ है और मैं इसी वकट टपक गया हूँ सीय ए बगरा है अब हर। लेकिन हम तो यह चाहता है, मोदी जी ने बोला था सब का साथ सब का विश्वास, तो वो चीज हो दी नहीं है, मुसल्मानों को तार्गिर मुना जाता है। सब के अपने अपने तर्ग हैं, अपने हिसाब से तथे भी हैं, और ये भी सियासी हवा का रोख टाय करने के लिए एहम है। आपको वता दें कि जोदपूर में 26 अप्रैल को दूसरे चरण में वोटिंग होनी है। इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर। और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर।